नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अतुल और ये है fireboltt vogue smartwatch जो हाल ही में लॉन्च हुई है अमेज़न पे और आपको मिलती है टू वन डबल नाइन में। और ये है लक्स एडिशन, मतलब कि आपको इसमें मिलता है स्टेनलेस स्टील का ये स्ट्रैप। तो फीचर्स और स्पेक्स के हिसाब से इसकी प्राइस काफी अच्छी है। तो अगर आपको ये smart watch two one double nine या उसके अंदर मिलती है तो काफी बढ़िया डील होगी आपके लिए। ये है कॉलिंग स्मार्ट वॉच जिसमें कॉलिंग रेंज है दस मीटर, मतलब कि आपके स्मार्ट वॉच और फोन के बीच में दस मीटर या उससे कम का डिस्टेंस होगा तभी आपकी वॉच में कॉलिंग का फीचर काम करेगा। और इसमें आपको मिलते हैं मोस्ट ऑफ सभी सेंसर्स जो आपको एक स्मार्ट वॉच में मिलने चाहिए, जैसे कि heart rate sensor, S P two sensor, blood pressure sensor, temperature sensor, N F C control. इसमें है 2.05 इंच का शार्प और bright LCD display, 600 nits peak brightness और 328 पीपीआई के साथ। हालांकि इसमें डिस्प्ले एमोलेड नहीं है, फिर भी इसमें आपको मिल जाता है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का फीचर। इसके अलावा इसमें है 105 workout mode, 500 plus cloud watch faces, voice assistant और ये है I P sixty eight water and dust resistant, मतलब कि आप इसे पानी में डेढ़ मीटर गहरे तक आधे घंटे के लिए यूज कर पाओगे। तो सबसे पहले इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है काफी सॉलिड और स्टडी है। इसमें आपको मिलता है मेटल बॉडी, जिंक एलॉय का केस यूज किया गया है। यहाँ पे है मेटल बटन और ये है स्टेनलेस स्टील का स्ट्रैप जो काफी बढ़िया है। फ्रंट में है two point five D curve glass, इसीलिए स्मार्ट वॉच प्रीमियम लगती है। तो इस साइड में है क्राउन बटन, फंक्शन बटन, बीच में है माइक, इस साइड में है स्पीकर और बैक में है सभी सेंसर्स। बात करते हैं Battery और Charging, तो आपको इस तरीके से प्लेस करना है अपनी स्मार्ट वॉच को। आपको मिलता है ये वायरलेस Charging डॉक, आपको प्लेस करके इसे चार्ज करना है। Charging करने के लिए आप पांच वोल्ट या दस वोल्ट का Charging अडाप्टर यूज कर सकते हो। जितना स्लो चार्जर आप यूज करोगे उतना बेहतर होता है स्मार्ट वॉच की Battery लाइफ के लिए लॉन्ग रन में। या आप अपने पीसी या लैपटॉप में जो यूएसबी पोर्ट होता है उससे भी Charging कर सकते हो, या आप अपने पावर बैंक से भी इस स्मार्ट वॉच को चार्ज कर सकते हो। इसमें है टू सिक्सटी एम एच की Battery. इसे फुल चार्ज करने के लिए आपको लगेंगे टू आवर, आपको मिलेगा सिक्स डेज का Battery बैकअप। लेकिन अगर आप कॉलिंग का यूज करोगे तो आपको मिलेगा टू डेज का Battery बैकअप। इस स्मार्ट वॉच को फर्स्ट टाइम यूज करने से पहले आपको इसे फुल चार्ज करना है ताकि आपको फर्स्ट टाइम से ही अच्छा Battery बैकअप मिले। तो मैंने इसे फुल चार्ज कर लिया है, मैं करूंगा इसे स्विच ऑन। तो उसके लिए आपको नीचे वाले बटन पे लॉन्ग प्रेस करना है। जब फायरबोल्ट का लोगो दिखाई देगा तब आपको अपनी उंगली रिलीज कर देनी है। तो स्मार्ट वॉच हो चुकी है स्विच ऑन। अब हम करेंगे इसकी Pairing अपने स्मार्टफोन के साथ। इस स्मार्ट वॉच को अपने फोन के साथ पेयर करने के लिए आपको अपने फोन में प्ले स्टोर में जाकर इसे आपको डाउनलोड करना है, जिसका नाम है एफ बी एक्टिव। तो एफ बी एक्टिव को डाउनलोड कीजिए। आपको इसे करना है ओपन, एग्री, आई सी। अगर आपने इसे आपको पहले भी यूज किया है तो आपको करना है ईमेल और पासवर्ड को एंटर करके लॉगिन। अगर आप फर्स्ट टाइम यूज कर रहे हो तो आपको करना है साइन अप नाउ। हम करेंगे साइन अप नाउ। तो यहाँ पे आपको एंटर करना है आपका ईमेल आईडी, फिर आपको अपना पासवर्ड सेट करना है, फिर से अपने पासवर्ड को एंटर कीजिए, फिर करना है सबमिट। फिर आप यहाँ से अपनी प्रोफाइल फोटो को सेट कर सकते हो। अगर आप सेट करना चाहते हो तो टैप कीजिए और फोटो को सेट कीजिए। मेल फीमेल आपको चूज करना है। आपका निकनेम सेट कीजिए, जैसे कि मैं सेट करूंगा E S techno. Enter. Height set कीजिए सेंटीमीटर में। इसके बाद आपको सेट करना है अपने वेट को केजी में। डेट ऑफ बर्थ सेट कीजिए, तो ये है ईयर, मंथ और ये डेट।
सेव कीजिए, अलाउ कीजिए, टू टर्न ऑन पे टैप कीजिए वाइल यूजिंग द ऐप. फिर डिवाइस के टैब पे टैप कीजिए, यहाँ पे होगा ऐड डिवाइस, इस पे टैप कीजिए, टू टर्न ऑन, अलाउ कीजिए, अपने फोन में बीटी को ऑन कीजिए, फिर से ऐड डिवाइस पे टैप कीजिए। अब आपको यहाँ पे शो करेगा फायरबोल्ट 131, आपको करना है कनेक्ट। तो आपकी स्मार्ट वॉच हो चुकी है कनेक्टेड, आपको करना है फिनिश। फिर आपको मिलेगा ये पेयरिंग रिक्वेस्ट, आपको पेयर पे टैप करना है। इसके बाद आपकी वॉच में भी कॉल का फीचर ऑन हो जाएगा। अब अपनी वॉच में भी आप कॉल को रिसीव कर पाओगे। तो सबसे पहले है वॉच फेस को चेंज करने का ऑप्शन, आपको वॉच फेस पे टैप करना है। यहाँ पे आपको शो करेंगे 500 प्लस वॉच फेसेस और यहाँ पे है अलग अलग कैटेगरी, जैसे कि dynamic, mechanical, digital, hot, simple, cartoon, festive, space और ड्यूअल टाइम जोन। डायनामिक का मतलब होता है एनिमेटेड। तो अगर आपको एनिमेशन वाले वॉच फेस को डाउनलोड करना है, अप्लाई करना है अपने स्मार्ट वॉच में, तो आपको इस कैटेगरी को ओपन करना है टैप करके। और आपको जिस किसी वॉच फेस को डाउनलोड करना है आपको इस पर टैप करना है। मान लेते हैं मुझे डाउनलोड करना है इस वॉच फेस को, तो मैं इस पर टैप करूंगा, करूंगा डाउनलोड। तो इस तरीके से आप किसी भी वॉच फेस को डाउनलोड करके अप्लाई कर सकते हो। जो वॉच फेस है डाउनलोड हो चुका है, आप देख सकते हो। आप अपनी खुद की फोटो भी सेट कर सकते हो। आपको जाना है बैक और यहाँ पे होगा माई डायल का ऑप्शन, इस पर टैप कीजिए। अब आपको यहाँ पे मिलेंगे तीन ऑप्शन, फोटो सेट करने के लिए, आपके एल्बम को सेट करने के लिए, मतलब कि एक साथ आप मल्टीपल फोटो को सेट कर पाओगे वॉच फेस पे, और एक है वीडियो, तो आप वीडियो को भी सेट कर पाओगे अपने डायल पे। तो सबसे पहले फोटो को कैसे सेट करना है, तो आपको इंस्टॉल पे टैप करना है, सिलेक्ट पिक्चर पे टैप कीजिए, अलाउ कीजिए। जिस किसी फोटो को आपको सेट करना है आपको उस पर टैप करना है। मुझे सेट करनी है ये फोटो, तो मैं इस पर टैप करूंगा। फिर आप इसे ऊपर नीचे कर सकते हो अपने हिसाब से। फिर आपको करना है फिनिश। टाइम जो है ऊपर में शो करेगा, अगर आप चाहते हो टाइम नीचे शो करे तो आपको करना है बिलो, और जो फॉन्ट का कलर है आप उसे भी चेंज कर सकते हो यहाँ से। फिर आपको करना है इंस्टॉल। तो वॉच फेस पे फोटो सेट हो चुकी है, आप देख सकते हो। अगर आपको एल्बम को सेट करना है तो बैक जाइए और जो एल्बम है वॉच फेस एल्बम इंस्टॉल पे टैप कीजिए। आप यहाँ पे एक साथ अपने पांच फोटो को सेट कर सकते हो। आपको प्लस के साइन पे टैप करना है, फोटो एल्बम पे टैप कीजिए। अब जिन किसी फोटो को आपको सेट करना है उन पांच फोटो को आपको करना है यहाँ से सिलेक्ट, तो मैं करूंगा उन्हें सिलेक्ट। इस तरीके से आपको टैप करना है, वन टू थ्री फोर और फाइव। फिर करना है यूज। आप एक एक फोटो को अपने हिसाब से कर पाओगे कस्टमाइज, मतलब कि आपको जूम इन जूम आउट करना हुआ, ऊपर नीचे करना हुआ, इस तरीके से आप कर सकते हो सभी वॉच फेस को अपने हिसाब से। फिर अगर आप चाहते हो किसी वॉच फेस को आगे लाना तो आपको टैप करना है, फिर आपको लॉन्ग टैप करके उसे ट्रैक करना है आगे इस तरीके से, तो आप इनका ऑर्डर भी चेंज कर सकते हो। फिर आपको करना है फिनिश। टाइम अगर आप चाहते हो नीचे शो करे तो आप टाइम को कर सकते हो बिलो, नीचे शो करेगा टाइम। फिर आप जो फॉन्ट का कलर है उसे भी चूज कर सकते हो। आपको फिर चूज करने के बाद करना है इंस्टॉल।
तो आप इस तरीके से अपनी वॉच में वॉच फेस एल्बम को सेट कर सकते हो एक साथ पांच फोटोज को। तो आपको देखना है उन फोटोज को। अब इन्हें अगर आपको चेंज करना है तो बस टैप करना है इनके बीच में स्विच करने के लिए। इस तरीके से आप टैप करके वॉच फेस फोटो को चेंज कर पाओगे। अगर आपको वीडियो वॉच फेस को सेट करना है तो आपको बैक जाना है और यहाँ पे होगा वीडियो डायल, टैप कीजिए, अपलोड वीडियो पे टैप कीजिए, फोटो एल्बम। आप मैक्सिमम एक सेकंड का ही वीडियो प्लेस कर पाओगे। हालांकि अगर आप कोई भी वीडियो प्लेस करते हो तो आपको मिलता है ऑप्शन उसे एक सेकंड तक ट्रिम करने के लिए। जैसे कि मुझे सेट करना है, मान लेते हैं इस वॉच फेस को, तो मैं इस पर टैप करूंगा, फिर ये ऑटोमेटिकली हो चुका है कट एक सेकंड के लिए। हालांकि आप जो पोजीशन है उसे चेंज कर सकते हो इस तरीके से। फिर आपको करना है फिनिश। फिर आप जो फोन का कलर है उसे भी चेंज कर सकते हो यहाँ से। और अगर आपको टाइम को नहीं देखना है तो नो टाइम कीजिए, अगर आपको टाइम देखना है तो ऊपर या फिर नीचे। फिर करेंगे हम इंस्टॉल। तो वॉच में वीडियो डायल सेट हो चुका है, आप देख सकते हो। अब आपको यहाँ पे शो करेगा इस तरीके से एनिमेशन के साथ। आप अपनी वॉच में एक साथ फाइव वॉच फेस को प्लेस कर सकते हो। हालांकि पहले चार वॉच फेस फिक्स होते हैं, आप उन्हें चेंज नहीं कर सकते। जो आखिरी वाला होता है फिफ्थ वॉच फेस, आप उसी को चेंज कर पाओगे। आप अपनी वॉच से भी वॉच फेस को चेंज कर सकते हो। आपको वॉच फेस पे लॉन्ग टैप करना है, फिर ऐसे स्वाइप करना है इनके बीच में स्विच करने के लिए। जिस वॉच फेस को आपको सेट करना है आपको उस पर टैप करना है। और जैसे आप वॉच फेस को चेंज करते हो आपको ऊपर में मिलता है ये लॉक का आइकन। अब यहाँ पे ये अनलॉक दिखा रहा है, मतलब कि लॉक खुला हुआ है। इसका मतलब क्या होता है, मान लेते हैं आपने किसी वॉच फेस को सेट किया, ठीक है, तो आप अपने बटन को घुमाकर भी वॉच फेस को चेंज कर पाओगे। आपको इसे करना है रोटेट, तो इसे कीजिए रोटेट। इस तरीके से आप वॉच फेस को चेंज कर पाओगे इस बटन को रोटेट करके। तो अगर आप चाहते हो बटन के जरिए वॉच फेस चेंज ना हो तो आपको किसी भी वॉच फेस पे लॉन्ग टैप करना है, फिर आपको वॉच फेस को करना है सेट। ऊपर में होगा लॉक का आइकन, लॉक पे टैप कीजिए, सेट कीजिए। अब मैं बटन को रोटेट करूंगा तो आप देखोगे वॉच फेस चेंज नहीं होंगे। इस तरीके से आप अब लॉक कर सकते हो वॉच फेस को। फिर आगे है Apps Market, तो आपको इस पर टैप करना है। यहाँ पे शो करेंगे आपको नाइन गेम्स। हालांकि आप एट ए टाइम एक ही गेम को डाउनलोड कर पाओगे अपनी वॉच में। तो आपको जिस गेम को डाउनलोड करना है अपनी वॉच में, आपको करना है इंस्टॉल पे टैप। और जो भी गेम डाउनलोड हुआ है आपको मिलेगा मेन मेनू में। तो आपको जाना है मेन मेनू में, नीचे आपको मिलेगा गेम का ऑप्शन, आपको गेम के ऑप्शन को ओपन करना है। ये रहा गेम, इसे ओपन कीजिए और आपने जो भी डाउनलोड किया है डायरेक्ट वही गेम ओपन हो जाएगा आपकी वॉच में और आप फिर यहाँ से उसे प्ले कर पाओगे। यह है बलून का गेम। अगर आपने कोई नया गेम डाउनलोड किया तो जो पुराना आपने डाउनलोड किया था वो रिप्लेस हो जाएगा नए के साथ। फिर आगे है मैसेज नोटिफिकेशन, ओपन कीजिए, एफ बी एक्टिव को ऑन कीजिए, अलाउ कीजिए, बैक जाइए, कॉल को ऑन कीजिए, परमिशन को अलाउ कीजिए। इसके बाद है एसएमएस, इसे भी ऑन कीजिए, अलाउ कीजिए। अब आपके फोन में जो भी ऐप्स है वो सभी ऐप्स यहाँ पे शो करेंगे। अब इनमें से आपको कौन कौन से ऐप्स की नोटिफिकेशन देखनी है आपकी वॉच में, आपको उन ऐप्स को ऑन करना है इस तरीके से। तो मैंने अपने हिसाब से उन ऐप्स को ऑन कर दिया है। अब देखते हैं अगर आपको कोई भी कॉल आता है तो किस तरीके से शो करेगा आपकी वॉच में।
तो कॉल आ चुका है। इस तरीके से आपकी वॉच में बजेगी रिंगटोन और आपकी वॉच करेगी वाइब्रेट। आपको यहाँ पे शो करेगा कॉन्टैक्ट का नाम है नंबर। यहाँ पे आपको मिलेंगे दो ऑप्शन, इस कॉल को एक्सेप्ट करने का और इसे एंड करने का। अगर आपने इसे आंसर किया तो आपको अब यहाँ पे मिलेगा केवल एक ही ऑप्शन, कॉल को कट करने का। वॉल्यूम का स्विच करने का या माइक को म्यूट करने का कोई भी ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल नहीं है। तो अगर आपको कॉल के वॉल्यूम को एडजस्ट करना हुआ तो आपको यही से करना होगा, अपने फोन से कॉल के वॉल्यूम को एडजस्ट आप देख सकते हो यहाँ से करना होगा। अगर आपको कॉल को स्विच करना हो तो यहाँ पे होगा बी का आइकन आपके फोन में, वैसे आपको कॉल को स्विच करना होगा। अब जो कॉल है स्विच हो चुका है फोन में, वापस आना है वॉच में तो बी पे टैप कीजिए। माइक को म्यूट करने का भी ऑप्शन आपके फोन में ही मिलेगा, बस आप यहाँ से कर सकते हो उस कॉल को कट। अगर आपको अपनी वॉच में कॉल को रिसीव नहीं करना है तो आप अपनी वॉच में कॉल के फीचर को ऑफ कर सकते हो। आपको जाना है क्विक टॉगल में, बी के आइकन पे टैप कीजिए, इसे ऑफ कीजिए। तो ऐसे में अगर आपको कोई कॉल आएगा तो आप अब अपनी वॉच में उसे रिसीव नहीं कर पाओगे। हालांकि आपको मिलेगा इस तरीके से कॉल का रिमाइंडर। तो आपकी वॉच करेगी वाइब्रेट, आपकी वॉच में शो होगा कॉन्टैक्ट का नाम या नंबर और यहाँ पे आप उस कॉल को कर पाओगे कट। अब देखते हैं अगर आपको कोई भी एसएमएस आता है तो किस तरीके से शो करेगा आपकी वॉच में। तो एसएमएस आ चुका है। जब एसएमएस आता है तब आपकी वॉच में डिस्प्ले ऑन होता है, आपकी वॉच में बजता है टोन और आपकी वॉच करती है वाइब्रेट। और यहाँ पे मिलेगा आपको इस तरीके से उसका प्रीव्यू। आप उस पर टैप करके डायरेक्टली उस मैसेज को ओपन कर सकते हो इस तरीके से। यहाँ पे आपको शो करेंगे मैक्सिमम तीन से चार लाइन। तो यहाँ पे कॉन्टैक्ट का नाम, मैसेज का कंटेंट शो किया जाएगा और आप यहाँ से उसे डिलीट भी कर सकते हो। हालांकि यहाँ पे हिंदी फॉन्ट और इमोजी सपोर्ट नहीं करते। अगर आपने इसे देखना मिस कर दिया तो आपको करना है होम पेज पे स्वाइप अप और यहाँ पे शो करेंगे आपके सारे एसएमएस या मैसेज। अगर आपको किसी भी मैसेज को डिलीट करना हुआ तो आपको उसे ओपन करके करना है क्लियर। अगर आपको सभी को एक साथ करना है क्लियर तो नीचे आपको मिलेगा क्लियर ऑल का बटन सभी को एक साथ क्लियर करने के लिए। और यहाँ पे आपको शो करेंगे आपके पिछले दस मैसेज। अब देखते हैं अगर आपको कोई भी व्हाट्सएप टेक्स्ट आता है तो कैसे शो करेगा। तो व्हाट्सएप टेक्स्ट आ चुका है। जब व्हाट्सएप से कोई भी मैसेज आएगा तो आपकी वॉच में डिस्प्ले ऑन होगा, आपकी वॉच करेगी वाइब्रेट और आपकी वॉच में बजेगा टोन और यहाँ पे मिलेगा आपको इस तरीके से मैसेज का प्रीव्यू। टैप करके आप उसे रीड कर पाओगे। ये है व्हाट्सएप का टेक्स्ट। अगर आपने मिस कर दिया तो कीजिए स्वाइप अप, टैप करके आप उसे रीड कर सकते हो इस तरीके से। व्हाट्सएप का आइकन, कॉन्टैक्ट का नाम, नंबर शो होगा और ये है मैसेज का कंटेंट। अगर आपको व्हाट्सएप से कोई भी वॉइस कॉल या वीडियो कॉल आता है तो आपको मिलेगा उसका रिमाइंडर आपकी वॉच में इस तरीके से और आप उस कॉल को एक्सेप्ट भी कर सकते हो। हालांकि यहाँ पे कॉन्टैक्ट का नाम या नंबर शो नहीं करेगा, यहाँ पे आपको शो करेगा केवल अननोन कॉलर। आगे है Somatosensory Game. तो इसका मतलब होता है कि आप अपनी वॉच को as a game controller use कर पाओगे। तो गेम प्ले होगा आपके फोन में, लेकिन आप उसे कंट्रोल कर पाओगे अपनी वॉच के जरिए। अपनी वॉच को पहनकर आपको मूव करना है इस तरीके से, तो जो कंट्रोल होंगे काम करेंगे आपकी वॉच के जरिए। आप अपने गेम को कंट्रोल कर पाओगे अपने फोन में। तो आपको इसे ओपन करना है। यहाँ पे आपको शो करेंगे अलग अलग गेम्स। तो यहाँ पे है डांसिंग के गेम्स, इसके अलावा बॉक्सिंग के गेम्स है, वर्कआउट के गेम्स है और ये स्पोर्ट्स के भी गेम्स है। मान लेते मुझे प्ले करना है बॉक्सिंग गेम, तो एंटर द गेम पे टैप कीजिए और फिर कीजिए एंटर द गेम.
फर्स्ट टाइम डाउनलोड करने के लिए टाइम लगेगा, तो आपको वेट करना है। तो गेम डाउनलोड हो चुका है, फिर आपको करना है प्ले। तो मान लीजिए आपने अपनी वॉच को पहना हुआ है, अब आपको किक करना है। जैसे आप किक करते हो नॉर्मली, तो ऐसे किक कीजिए, तो ये जो बॉक्सिंग किक है काम करेगा आपके फोन में। इस तरीके से आप देख सकते हो। अगर आपको एग्जिट करना हुआ तो बैक का आइकन दिया गया है, या आप अपनी वॉच में जो बटन है क्राउन बटन, उस पर प्रेस करके भी गेम से बाहर निकल सकते हो। आगे है हार्ट रेट मॉनिटरिंग, तो इस पर टैप कीजिए। तो अगर आपने इसे ऑन कर दिया तो आपकी वॉच में अब हर आधे घंटे के बाद हार्ट रेट ऑटोमेटिक मेजर होता रहेगा, मतलब कि एक दिन में 48 टाइम्स आपकी वॉच में हार्ट रेट मेजर होगा। लेकिन ऐसा करने से आपकी वॉच में Battery बैकअप कम मिल सकता है, तो अगर आप चाहते हो Battery बैकअप अच्छा मिले तो आपको इसे ऑफ ही रखना है। फिर आप मैन्युअली अपनी वॉच में हार्ट रेट को मेजर कर पाओगे। अब आपकी वॉच में ऑटोमेटिक हार्ट रेट मेजर नहीं होगा। आगे है Health Reminder, इसमें आपको मिलते हैं तीन रिमाइंडर, ड्रिंकिंग वाटर, सेडेंटरी और मेडिकेशन। तो पानी पीने का रिमाइंडर और दवा लेने का जो रिमाइंडर है आप उसे भी सेट कर पाओगे। मान लीजिए आपको सेट करना है पानी पीने के लिए रिमाइंडर, तो इस पर टैप कीजिए। तो आपको इसे ऑन करना है। अब आपको हर कितने टाइम के बाद पानी पीना है, मैं सेट करूंगा एक घंटे के बाद, तो यहाँ पे है मिनट में सिक्सटी मिनट। और ये जो रिमाइंडर है आपको कितने बजे के टाइम के दौरान चाहिए, तो मैं चाहता हूँ सुबह के नौ से लेकर रात के ग्यारह बजे तक रिमाइंडर मुझे मिलता रहे, तो मैंने टाइम को सेट कर दिया है इस तरीके से। तो मुझे रोज सुबह के नौ से लेकर रात के ग्यारह बजे तक हर घंटे आएगा पानी पीने का रिमाइंडर मेरी वॉच में। अगर आपको दवाई लेने का रिमाइंडर सेट करना है तो कीजिए मेडिकेशन रिमाइंडर पे टैप, आपको इसे ऑन करना है। तो जो भी मेडिसिन आप लेते हो उसे आपको कितनी बार लेना होता है दिन में, एक बार, दो बार या तीन बार, इस तरीके से आप उसे सेट कर पाओगे। मान लीजिए मुझे लेनी है दिन में दो बार, तो दो बार का टाइम आपको सेट करना है। मान लीजिए पहली जो दवा है मुझे लेनी है सुबह के दस बजे या साढ़े दस बजे, और जो दूसरी है मुझे लेनी है रात के नौ बजे। रात के नौ बजे मतलब कि ट्वेंटी वन आवर, ओके। तो मुझे अब आएगा हर रोज दो बार मेडिकेशन रिमाइंडर, एक सुबह के साढ़े दस बजे और एक रात के नौ बजे। आगे है Find Watch, तो आप इस ऑप्शन के जरिए अपनी वॉच को ढूंढ सकते हो। मान लो आपने अपनी वॉच को कहीं पर रख दिया है, आपको नहीं मिल रही है, तो ऐसे में अगर आप इस पर टैप करोगे आपकी वॉच में होंगी तीन चीजें, डिस्प्ले ऑन हो जाएगा, आपकी वॉच करेगी पांच बार वाइब्रेट और आपकी वॉच में बजेगा टोन। हालांकि ये फीचर तभी काम करेगा जब आपकी वॉच आपके फोन के साथ कनेक्टेड होगी। फिर ये है ब्लूटूथ कैमरा, तो टैप कीजिए, परमिशन को अलाउ कीजिए, आपके फोन में ओपन होगा कैमरा और आपकी वॉच में ओपन होगा शटर बटन। तो वॉच में जो शटर बटन है आपको उस पर टैप करना है, आपके फोन में कैप्चर होगी फोटो। आगे है Alarm, तो आप अपने Alarm को अपने ऐप से ही ऐड कर पाओगे, आपको इस पर टैप करना है। आप एक साथ यहाँ पे पांच Alarm को ऐड कर सकते हो। प्लस के साइन पे टैप कीजिए, टाइम सेट कीजिए, ये है आवर, ये है मिनट, कौन से दिन को आपको Alarm को प्ले करना है उन दिन को भी आपको चूज करना है। फिर कीजिए टिक पे टैप। आप यहाँ से Alarm को ऑन ऑफ कर सकते हो, इसके अलावा टैप करके आप उसे चेंज भी कर सकते हो। अगर आपको Alarm को करना हो डिलीट तो आपको उस पर लॉन्ग टैप करना है और कीजिए डिलीट, ओके पे टैप कीजिए। तो जब भी Alarm का टाइम आएगा तब आपको मिलेगा Alarm का रिमाइंडर आपकी वॉच में वाइब्रेशन और साउंड के साथ।
आगे है Raise To Wake, जिसे बाय डिफॉल्ट ऑन रखा गया है। इसका मतलब क्या होता है, आपकी वॉच में अगर डिस्प्ले ऑफ होता है, अगर आप अपनी वॉच को ऊपर की ओर रेस करोगे तो आपकी वॉच में डिस्प्ले ऑन हो जाएगा। फिर Weather Push को ऑन रखा गया है बाय डिफॉल्ट, तो आप अगर देखना चाहते हो अपनी वॉच में वेदर को तो आपको इसे ऑन करना है। इसके बाद है My Card, मतलब कि आप अपने किसी भी सोशल मीडिया प्रोफाइल के या पेमेंट के क्यूआर कोड को ऐड कर पाओगे। आपको टैप करना है इस पे, जैसे कि अगर आपके पास है फेसबुक, व्हाट्सएप या इंस्टाग्राम का क्यूआर कोड तो उस पर टैप कीजिए। इंस्टाग्राम पे प्लस के साइन पे टैप कीजिए, फोटो एल्बम पे टैप कीजिए। सबसे पहले आपको क्यूआर कोड को गैलरी में सेव करना है। उसके बाद आपके गैलरी में जो क्यूआर कोड होगा उस पर टैप कीजिए, जैसे कि ये है इंस्टाग्राम के लिए। बैक जाइए। हालांकि आप अपने किसी भी क्यूआर कोड को ऐड कर सकते हो, मतलब कि अगर यहाँ पे लाइन लिखा हुआ है तो इसका मतलब ये नहीं कि आपको लाइन का ही क्यूआर कोड ऐड करना है। आप लाइन के प्लेस पे किसी भी अपने क्यूआर कोड को ऐड कर पाओगे। जैसे कि मुझे लाइन के प्लेस पे ऐड करना है फोन पे या पेटीएम का क्यूआर कोड, तो मैं टैप करूंगा इस पे फोटो एल्बम और मैं करूंगा पेटीएम के क्यूआर कोड को ऐड। बस आपको याद रखना होगा कि अपने लाइन के प्लेस पे पेटीएम के क्यूआर कोड को ऐड किया है। लेकिन अगर आपका कोई भी क्यूआर कोड यहाँ पे सपोर्ट नहीं करता है तो आपको जाना है माई पेमेंट कोड में। जैसे कि अगर आपको यहाँ पे ऐड करना है जीपे या फोन पे का तो आपको पेपल पे टैप करना है। हालांकि पेपल दिया गया लेकिन आप कोई भी क्यूआर कोड ऐड कर सकते हो। तो मैं अब यहाँ पे ऐड करूंगा जीपे का क्यूआर कोड। तो ये काफी अच्छा फीचर होता है क्यूआर कोड का। तो अगर आपको किसी से भी पेमेंट को एक्सेप्ट करना हुआ तो बस आपको अपनी वॉच में क्यूआर कोड को शो करना है सामने वाले को, वो सामने वाला स्कैन कर पाएगा क्यूआर कोड को और आपको मिल जाएगा आपका पेमेंट। आगे है Frequent Contacts, तो आप अपनी वॉच में एक साथ 250 कॉन्टैक्ट्स को ऐड कर पाओगे। तो आपको इस पर टैप करना है, प्लस के साइन पे टैप कीजिए। आप चेक ऑल पे टैप करके सभी कॉन्टैक्ट्स को एक साथ कर सकते हो सिलेक्ट। अगर आपको एक एक करना है सिलेक्ट तो इस तरीके से आपको करना है सिलेक्ट मल्टीपल कॉन्टैक्ट्स को। तो मैंने 250 कॉन्टैक्ट्स को चूज कर लिया है। फिर आपको करना है ऊपर में सेव पे टैप। आप अपने कॉन्टैक्ट्स को ऊपर नीचे भी कर सकते हो। आपको यहाँ पे लॉन्ग टैप करना है और ड्रैग करना है इन्हें ऊपर नीचे करने के लिए। अगर आपको इनमें से किसी को भी रिमूव करना हुआ तो आपको करना है इस तरीके से स्वाइप राइट। और आप पहले पांच नंबर पे जो भी कॉन्टैक्ट सेव करोगे वो ऑटोमेटिकली एज ए एसओएस के लिए सेट हो जाएंगे, मतलब कि इमरजेंसी टाइम में आप उन्हें शॉर्टकट तरीके से कॉल कर पाओगे अपनी वॉच के जरिए। अगर आपको फिर से किसी कॉन्टैक्ट को ऐड करना है तो प्लस के साइन पे टैप कीजिए। अगर आपको सेव करना है तो बैक जाइए। फिर आप यहाँ से अपडेट को चेक कर पाओगे, टैप कीजिए, चेक फॉर अपडेट कीजिए। यहाँ पे होगा अपडेट चेक, अगर अवेलेबल होगा तो आप उसे यहाँ से डाउनलोड भी कर पाओगे। अब बात करते हैं प्रोफाइल की, तो आपको माई के टैब पे टैप करना है। प्रोफाइल आइकन पे टैप करके आप यहाँ से अपनी प्रोफाइल फोटो, अपना निकनेम, जेंडर, हाइट, वेट और जो डेट ऑफ बर्थ है उसे चेंज कर पाओगे जब चाहे तब इस तरीके से। फिर ये है My Health, तो आपको यहाँ पे शो करेंगे तीन डेटा, स्पोर्ट्स, हेल्थ और स्पोर्ट्स Overview। तो पहले से लेकर अब तक आपका जो भी डेटा है आपको यहाँ पे शो करेगा। आप day wise, week wise, month wise check कर पाओगे या किसी भी डेट पे जंप करके आप उस डेट का रिकॉर्ड चेक कर पाओगे इस तरीके से।
आपके वॉच में आपने अब तक कौन कौन से वर्कआउट किए हैं उसका डेटा अगर आपको चेक करना हो तो यहाँ पे है स्पोर्ट ओवरव्यू, टैप कीजिए तो यहाँ पे शो करेगा आपका वर्कआउट रिकॉर्ड। तो आप यहाँ पे day wise, week wise, month wise अपने वर्कआउट रिकॉर्ड को चेक कर पाओगे। फिर है टारगेट स्टेप्स, मतलब कि आपका डेली स्टेप गोल, आप एक दिन में कितने स्टेप चलना चाहते हो तो आप यहाँ से सेट कर पाओगे अपने हिसाब से। मैंने सेट किया, मान लेते हैं फोर थाउजेंड, टिक कीजिए। फिर यह है Female Health, तो अगर आप एक फीमेल हो, अगर आपको अपने पीरियड को ट्रैक करना है तो आपको इस पर टैप करके इसे करना है ऑन। फिर आपको इस पर टैप करना है और यहाँ पे अपनी डेट सेट करनी है। लास्ट टाइम आपको पीरियड कब आया था, तो आप जो डेट है लास्ट टाइम कब आया था पीरियड उसे सेट कर सकते हो। ओके कीजिए, स्टार्ट कीजिए। तो अब आप अपने पीरियड को ट्रैक कर पाओगे अपनी वॉच में। अब बात करते हैं होम पेज की, जहां पे आपको शो करेगा आपका आज का वाइटल और एक्टिविटी डेटा। तो ये है आज का डेटा, आज के स्टेप्स, डिस्टेंस और वर्कआउट टाइम। टैप करोगे तो आप उसे चेक कर पाओगे डे, वीक, मंथ वाइज। फिर आप अपनी वॉच में कोई भी वाइटल मेजर करते हो तो उसका डेटा आपको शो करेगा यहाँ पे, जैसे कि S P O two, E C G, blood pressure, heart rate. तो आपको टैप करना है और यहाँ पे शो होगा आपका day wise, week wise, month wise data. या आप किसी भी डेट पे जंप करके उस दिन का रिकॉर्ड चेक कर पाओगे इस तरीके से। और ये है स्लीप डेटा। तो अगर आप चाहते हो आपकी वॉच में आपका स्लीप डेटा मेजर हो तो आपको सोने के दौरान अपनी वॉच को पहने रखना है। फिर आपको यहाँ पे शो करेगा कि आप कितने घंटे सोए। इसके अलावा आपका डीप स्लीप, लाइट स्लीप और वेक टाइम यहाँ पे शो किया जाएगा। फिर ये है कैलोरी और आपका स्पोर्ट रिकॉर्ड। आप अपने वर्कआउट रिकॉर्ड को यहाँ से भी चेक कर पाओगे। अगर आप चाहते हो आपकी वॉच आपके फोन के साथ बार बार डिस्कनेक्ट ना हो और आपका जो ऐप है बैकग्राउंड में ठीक से वर्क करे तो आपको करनी है दो चीजें। आपको इस ऐप को ओपन करना है रिसेंट ऐप में, आइकन पे टैप कीजिए और यहाँ पे होगा कीप ओपन, या आपके फोन में होगा लॉक this app, यहाँ होगा लॉक का आइकन, उस पर टैप कीजिए, लॉक का आइकन शो करेगा। फिर आपको जाना है ऐप इन्फो में, Battery में, और आपको यहाँ पे सेट करना है पहले पे अनरेस्ट्रिक्टेड। तो हमने इस ऐप के जरिए अपनी वॉच का Setup कंप्लीट कर लिया है। अब देखते हैं आपको वॉच को कैसे यूज करना है। इस वॉच में आपको मिलती है दो बटन्स, ऊपर में क्राउन बटन जो है टू इन वन, जिसपे आप प्रेस भी कर सकते हो और इसे घुमा भी सकते हो, और ये है नीचे पुश बटन। दोनों का है एक कॉमन फंक्शन। तो जब आपकी वॉच में डिस्प्ले ऑफ होता है उसे अगर आपको ऑन करना हो तो आप दोनों में से किसी भी एक पे प्रेस करके डिस्प्ले को ऑन कर पाओगे। आप दोनों में से किसी भी एक पे प्रेस करोगे डिस्प्ले ऑन हो जाएगा। अगर आप किसी भी मेनू में एंटर करते हो, वहां से अगर आपको डायरेक्ट जाना हुआ होम पेज पे तो आपको इस पे प्रेस करना है डायरेक्ट होम पेज पे जाने के लिए। अगर आपको स्टेप बाय स्टेप बैक जाना हुआ तो आपको इस तरीके से स्वाइप राइट करना है स्टेप बाय स्टेप बैक जाने के लिए। और मेनू को अगर आपने ओपन किया है, यह है आपका मेनू। अगर इसमें होते हुए अगर आप इस पे डबल प्रेस करोगे तो आप मेनू स्टाइल को चेंज कर पाओगे। आपको यहाँ पे मिलते हैं आठ अलग अलग मेनू स्टाइल। तो यह है मेनू वन, डबल प्रेस कीजिए, menu two, menu three, four, five, six, seven और ये एट। ऊपर वाले बटन पे अगर आप लॉन्ग प्रेस करोगे तो आप एक्सेस कर पाओगे वॉइस असिस्टेंट को। तो आपके फोन में अगर गूगल असिस्टेंट, सीरी या बिक्सबी है तो उसका यूज आप कर पाओगे। आपको इस पे लॉन्ग प्रेस करना है। How is the weather today?
Today in Surat, it was rainy from 00 hours To 300 hours with a high of 27 and a low of 26.
अब बात करते हैं इसके रोटेट फंक्शन की। तो वॉच फेस पे होते हुए अगर आप इस पे करोगे रोटेट तो आप जो वॉच फेस है उसे चेंज कर पाओगे इसे रोटेट करके इस तरीके से। और अगर आप किसी भी मेनू में एंटर करते हो वहां पे अगर आपको नेविगेट करना हो ऊपर या नीचे तो आपको इस पे करना है रोटेशन इस तरीके से ऊपर नीचे करने के लिए। नीचे वाले बटन पे अगर आप प्रेस करोगे तो आपको मिलेगा वर्कआउट मोड, ये है वर्कआउट मोड। हालांकि आप इसके फंक्शन को चेंज भी कर सकते हो। ये है कस्टमाइजेबल की। अगर आप इस पे लॉन्ग प्रेस करोगे तो आपको मिलेगा पावर मेनू। यहाँ पे होंगे दो ऑप्शन, स्विच ऑफ करने के लिए, रिस्टार्ट करने के लिए। मान लेते मुझे करना है स्विच ऑफ, तो आपको इस आइकन पे टैप करना है और इसे ट्रैक करना है। होम पेज पे अगर आप करोगे स्वाइप डाउन तो आपको मिलेगा Control Center. सबसे पहले है सेटिंग्स का आइकन, तो ये है सेटिंग्स का ऑप्शन। इसके बाद है डायल पैड, तो आप यहाँ से किसी भी नंबर को डायल करके कॉल कर सकते हो। आपको डायल करना है और फिर करना है कॉल पे टैप। फिर यहाँ पे शो होगा Battery लेवल परसेंट में। हालांकि अगर आप इस पे टैप करोगे तो आप जो पावर सेविंग मोड है उसे ऑन ऑफ कर पाओगे। तो पावर सेवर मोड करने से Battery को आप सेव कर सकते हो। हालांकि अगर आप इसे ऑन करोगे तो आपकी वॉच में ब्राइटनेस कम हो जाएगी और जो वाइब्रेशन है वो भी काम नहीं करेंगे। और ये है कॉल के फंक्शन को ऑन ऑफ करने का टोगल, तो आप यहाँ से वन टैप में कॉल के फंक्शन को ऑन ऑफ कर सकते हो। अगर आपको लगता है कि आपकी वॉच में आपको कॉल को रिसीव नहीं करना है तो इसे ऑफ कीजिए। अब आपकी वॉच में आप कॉल को रिसीव नहीं कर पाओगे। अगर आपको अपनी वॉच में कॉल को रिसीव करना है तो इसे ऑन कीजिए। फिर ये है मेनू स्टाइल को चूज करने का ऑप्शन, तो आप यहाँ से भी मेनू स्टाइल को चूज कर सकते हो जो हम देख चुके हैं पहले ही। फिर ये है एसओएस, तो अगर आप इस पर टैप करोगे आपकी वॉच में बजेगा सायरन। फिर ये है अबाउट डिवाइस, तो आप यहाँ पे चेक कर पाओगे अपने डिवाइस का नेम, मैक एड्रेस और फर्मवेयर वर्जन। और ये है मेनू को ओपन करने का टोगल, तो आप यहाँ से टैप करके मेनू को ओपन कर सकते हो इस तरीके से। इसके आगे है यहाँ पे Alarm का ऑप्शन, तो जो भी अलार्म्स आपने ऐड किया आपके ऐप में यहाँ पे शो करेंगे। आप इन अलार्म्स को यहाँ से ऑन ऑफ कर पाओगे इस तरीके से। हालांकि आप अपनी वॉच से Alarm को क्रिएट, डिलीट या चेंज नहीं कर सकते। इसके आगे है ब्राइटनेस को चेंज करने का टोगल, तो आप यहाँ पे लेवल थ्री तक ब्राइटनेस को एडजस्ट कर सकते हो। ये है लेवल टू, लेवल थ्री, तो वन टू थ्री आप इस तरीके से भी कर पाओगे एडजस्ट स्लाइड करके। फिर ये है सेल्फ ड्रेनिंग, तो अगर आपको लगता है कि आपकी वॉच पानी के कॉन्टेक्ट में आई थी तो ऐसे में आपके स्पीकर खराब हो सकते हैं, इसलिए आपको इसका यूज करना है। इसे ऑन कीजिए। इसके बाद आपकी वॉच में साउंड और वाइब्रेशन प्ले होगा स्पीकर में से। फिर आपको इस तरीके से स्पीकर को नीचे रखते हुए इस तरीके से शेक करना है अपनी वॉच को। जब तक ये साउंड प्ले होता है तब तक उसे आपको शेक करना है, तो जो भी वाटर पार्टिकल होंगे वो बाहर निकल जाएंगे स्पीकर के जरिए। फिर ये है एनएफसी कंट्रोल, लेकिन ये है केवल एक फंक्शन के लिए, स्मार्ट डोर को ओपन करने के लिए। तो आपका स्मार्ट डोर अगर एनएफसी सपोर्ट करता है तो आप अपनी वॉच के जरिए अपने स्मार्ट डोर को ओपन कर सकते हो। फिर ये है जीपीएस मूवमेंट, तो आपके जो भी वर्कआउट है जिसमें जीपीएस की जरूरत होती है उस वर्कआउट को आप यहाँ से कर पाओगे एक्सेस। हालांकि इस वॉच में जीपीएस सपोर्ट नहीं करता है, जीपीएस आपका काम करेगा आपके फोन में ही। फिर आगे है डीएनडी, तो अगर आप इस पर टैप करोगे आपको मिलेंगे दो ऑप्शन, एक होता है डीएनडी, अगर आप इसे ऑन करोगे तो आप यहाँ से टाइम को सेट करके डीएनडी को ऑन कर पाओगे। जो टाइम आपने यहाँ पे सेट किया है उस टाइम के दौरान डीएनडी काम करेगा। डीएनडी काम करेगा मतलब कि आपकी वॉच में कोई भी मैसेज या कॉल्स नहीं आएंगे। इसके अलावा आपकी वॉच में कोई भी साउंड या वाइब्रेशन प्ले नहीं होगा।
और ये है स्मार्ट डीएनडी, तो अगर आप इसे ऑन करोगे तो आपकी वॉच में डीएनडी ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगा रात के 10 से लेकर सुबह के 8 बजे तक। इसके बाद है टॉर्च फंक्शन, तो आप इस पर टैप करके टॉर्च को ऑन ऑफ कर सकते हो इस तरीके से वन टैप में। और ये है स्विच ऑफ करने का टॉगल, टैप करोगे और टिक करोगे तो आपकी वॉच हो जाएगी स्विच ऑफ। और वॉच फेस पे आपको जो भी आइकन शो करते हैं, आप अगर उस पर टैप करोगे तो आप उस पर्टिकुलर ऐप को ओपन कर पाओगे। जैसे कि ये है Alarm के लिए, तो आप अगर इस पर टैप करोगे तो Alarm का फंक्शन ओपन हो जाएगा। ये है एक्टिविटी के लिए, इसके अलावा ये है Battery के लिए। तो अलग अलग वॉच फेस पे आपको मिलते हैं ऐसे आइकन, आप उस पर टैप करके जो ऐप से उन्हें ओपन कर पाओगे। होम पेज पे अगर आप स्वाइप लेफ्ट करोगे तो आपको मिलेंगे अलग अलग शॉर्टकट। ये है एक्टिविटी, मतलब कि आज आपने कितने स्टेप चले हैं, आपकी कैलोरी और आपका डिस्टेंस। इसके आगे है आपका स्लीप डेटा, तो आप कितना टाइम सोए, डीप स्लीप लाइट स्लीप यहाँ पे शो किया जाएगा। इसके आगे है हार्ट रेट को मेजर करने का ऑप्शन, इसके आगे है विजेट को ऐड करने का ऑप्शन, तो प्लस के साइन पे टैप कीजिए और यहाँ पे आपको मिलेंगे अलग अलग शॉर्टकट जिन्हें आप ऐड कर पाओगे। तो प्लस के साइन पे टैप कीजिए उन्हें ऐड करने के लिए। तो मैं सभी शॉर्टकट्स को ऐड कर दूंगा। अगर आपको किसी भी शॉर्टकट को रिमूव करना हुआ तो माइनस के साइन पे टैप कीजिए शॉर्टकट को रिमूव करने के लिए। तो मैंने सभी शॉर्टकट्स को ऐड कर दिया है। तो अगर आप जाओगे हार्ट रेट के बाद अब आपको मिलता है वर्कआउट का ये ऑप्शन, जहां पे आपको शो करेंगे 105 वर्कआउट मोड। अगर आपको इनमें से किसी भी वर्कआउट को स्टार्ट करना हो तो आपको इस पर टैप करना है इस तरीके से। तो यहाँ पे शो होगा आपका वर्कआउट टाइमर, आपका real time heart rate, kilo calorie energy, आपके कैडेंस, कैडेंस मतलब एक मिनट में आप कितने स्टेप चलते हो, और ये है आपके टोटल स्टेप्स। अगर आपको इसे पॉज करना है तो कीजिए स्वाइप, अब हो चुका है पॉज। रिज्यूम करने के लिए प्ले पे टैप कीजिए। अगर आपको इसे एंड करना है तो कीजिए क्लोज के बटन पे टैप, एंड कीजिए। अगर आप चाहते हो आपका वर्कआउट डेटा सेव हो तो आपको मिनिमम एक मिनट के लिए वर्कआउट करना है। और अगर कोई भी वर्कआउट सेव होता है तो आपको शो करेगा ऊपर में हिस्ट्री रिकॉर्ड में, यहाँ पे आप अपने वर्कआउट को चेक कर पाओगे। इसके आगे है वेदर इन्फो, तो अभी फिलहाल कैसा वेदर है, कितना वेदर है। इसके अलावा अगर आप स्वाइप अप करोगे तो आप आने वाले अगले छह दिन का मैक्सिमम मिनिमम वेदर चेक कर पाओगे। आगे है कैल्सी, तो आप यहाँ पे कैल्सी का आप यूज कर पाओगे, मतलब कि कैलकुलेटर। आगे है म्यूजिक प्लेयर, तो प्ले करने के लिए प्ले पे टैप कीजिए। अगर म्यूजिक प्ले नहीं होता तो आपको अपने फोन में म्यूजिक प्लेयर को ओपन करना है, प्ले करना है। इसके बाद आपकी वॉच में काम करेगा म्यूजिक फंक्शन, प्रीवियस कर सकते हो, नेक्स्ट। हालांकि यहाँ पे वॉल्यूम कंट्रोल का ऑप्शन नहीं है, तो वॉल्यूम को अगर आपको कंट्रोल करना हो तो आपको फोन से ही करना पड़ेगा। तो म्यूजिक प्ले हो रहा है मेरी वॉच में और हमेशा वॉच में प्ले होगा। लेकिन मान लेते हैं आप कोई भी वीडियो प्ले करते हो अपने फोन में या कोई भी मीडिया प्ले करते हो जैसे कि यूट्यूब, तो आप देखोगे अब जो साउंड होगा प्ले होगा मेरी वॉच में। तो अगर आप यूट्यूब में कोई भी वीडियो प्ले करोगे तो उसका साउंड आपकी वॉच में प्ले होगा। तो अगर आप चाहते हो अगर मैं कोई भी मीडिया प्ले करता हूँ मेरे फोन में तो उसका साउंड फोन में प्ले हो, वॉच में प्ले ना हो, तो आप ऐसा भी कर सकते हो। आपको जाना है अपने फोन के बीटी सेटिंग्स में, बी के टोगल पे टैप कीजिए और यहाँ पे होगा audio F B one thirty one, gear पे टैप कीजिए और यहाँ पे होगा ऑडियो, इसे ऑफ कीजिए। अब अगर मैं कोई भी मीडिया प्ले करूंगा तो उसका साउंड फोन में प्ले होगा, वॉच में प्ले नहीं होगा।
अगर आप चाहते हो मीडिया का साउंड प्ले हो मेरी वॉच में तो इसे ऑन रखिए। अगर आप चाहते हो मीडिया का साउंड प्ले हो मेरे फोन में तो आपको इसे ऑफ ही रखना है। अब बात करते हैं मेन मेनू की, तो आपको ऊपर वाले बटन पे प्रेस करना है, आपको मिलेगा मेन मेनू। सबसे पहले एक्टिविटी, स्लीप, हार्ट रेट और ये है ईसीजी। हालांकि ईसीजी रियल ईसीजी नहीं है, ये केवल है एक हार्ट रेट, तो आप एज अ हार्ट रेट इसे यूज कर पाओगे। तो आपको यहाँ पे शो करेगा आपका हार्ट रेट। हालांकि यहाँ पे एनिमेशन शो कर रहा है लेकिन ये फेक है, रियल नहीं है। इसके बाद बीपी, तो आप यहाँ से अपने ब्लड प्रेशर को कर पाओगे मेजर, आपका एसबीपी डीबीपी शो करेगा और ये टिक टैक वर्क करता भी है। इसके बाद है एसपीओ टू ब्लड ऑक्सीजन, तो आप यहाँ से अपने एसपीओ टू को कर पाओगे मेजर। फिर है वर्कआउट मोड जो हम देख चुके हैं पहले ही। इसके बाद है म्यूजिक कंट्रोल, ये भी देख चुके हैं। Camera Control, जैसे आप कैमरा पे टैप करोगे आपके फोन में ओपन होगा कैमरा। फिर आप टैप करोगे यहाँ पे तो आपके फोन में कैप्चर होगी फोटो इस तरीके से। इसके बाद है वेदर, फिर यह है नोटिफिकेशन, आप अपने मैसेज को यहाँ पे रीड कर पाओगे। इसके बाद है फोन, तो यहाँ पे आपको मिलेगा फोन कॉल का फीचर। तो जो भी आपने कॉन्टैक्ट्स ऐड किया आपके ऐप में यहाँ पे शो करेंगे कॉन्टैक्ट में, आप इन्हें इस तरीके से देख पाओगे। अगर आपको इनमें से किसी को भी कॉल करना हुआ तो आपको उस पर टैप करना है कॉल करने के लिए। फिर से कॉल पे टैप कीजिए। फिर ये है कॉल रिकॉर्ड, तो आपके पिछले जो भी कॉल्स होंगे यहाँ पे शो करेंगे टाइम के साथ। अगर आप उन्हें फिर से कॉल करना चाहते हो तो आपको उस पर टैप करना है फिर से कॉल करने के लिए। हालांकि आप अपने रिसेंट कॉल्स को यहाँ से रिमूव नहीं कर सकते, क्लियर करने का ऑप्शन नहीं है। इसके बाद डायल पैड जो हम देख चुके हैं और यह है एसओएस, तो जो भी कॉन्टैक्ट्स को आपने एज अ एसओएस किया है सिलेक्ट यहाँ पे शो करेंगे, आप उन्हें कॉल कर सकते हो वन टैप में यहाँ से भी। फिर है dial pad, voice control, alarm जो हम देख चुके हैं। फिर है ब्रीदिंग कंट्रोल, तो यहाँ से आप कर पाओगे ब्रीदिंग कंट्रोल। टाइमर सेट करना है आपको, यहाँ पे स्पीड सेट करनी है और करना है फिर play. Calculator, timer, stop watch, तो ये है My Card, जो भी आपने क्यूआर कोड को ऐड किया है आपके ऐप में यहाँ पे शो करेंगे, जैसे कि हमने ऐड किया था लाइन में और इंस्टाग्राम में। फिर है रिसिप्ट कोड, मतलब कि पेमेंट का क्यूआर कोड हमने पेपल के प्लेस पे ऐड किया था फोन पे वाला, तो आप यहाँ से उसे चेक कर पाओगे। फिर है फाइंड फोन, तो आप इसके जरिए अपने फोन को ढूंढ सकते हो। मान लो आपने अपने फोन को कहीं रख दिया है, आपको नहीं मिल रहा है, तो ऐसे में अगर आप इस पर टैप करोगे आपके फोन में रिंग बजेगी। आपका फोन अगर साइलेंट मोड पे होता है फिर भी आपके फोन में रिंग बजेगी, लेकिन उसके लिए आपको करनी है एक चीज, आपको जाना है अपने फोन के बीटी सेटिंग्स में, बी पे लॉन्ग टैप कीजिए और यहाँ पे होगा F B one thirty one, gear पे टैप कीजिए, ऑडियो को ऑफ कीजिए। इसके बाद ये फीचर काम करेगा ठीक से, तो आपको इस पर टैप करना है, टैप कीजिए। हालांकि ये फीचर तभी काम करेगा जब आपकी वॉच आपके फोन के साथ कनेक्टेड होगी। इसके बाद है फ्लैश लाइट, थीम, मसाज, तो आप यहाँ से मसाज को भी ऑन कर पाओगे, ऑन कीजिए। फिर आपकी वॉच करती रहेगी वाइब्रेट, तो आपको जिस पार्ट पे मसाज करना है आपको इस तरीके से रब करना है। इसके बाद है फीमेल पीरियड, तो आपने पीरियड ट्रैकर को ऑन किया होगा आपके ऐप में, तो यहाँ पे उसका डेटा शो करेगा। बाद में है गेम, जो भी आपने एक गेम ऐड किया आपके ऐप में यहाँ पे शो करेगा। हमने ऐड किया था बलून।
फिर ये है एप्लीकेशन मार्केट, तो यहाँ पे शो करेंगे प्रेशर और एल्टीट्यूड, तो उस लोकेशन पे प्रेशर कितना है और यहाँ पे आप कर पाओगे इस तरीके से टैप करके मेजर। इसके अलावा वहाँ पे एल्टीट्यूड कितना है यहाँ से आप चेक कर पाओगे। हालांकि ये क्या है मैं तो मुझे नहीं पता। फिर ये है जीपीएस मूवमेंट जो हम देख चुके हैं। इसके बाद है थर्मोमीटर, तो ये है टेम्परेचर सेंसर, आपको टैप करना है मेजर करने के लिए, तो आपका बॉडी टेम्परेचर यहाँ पे होगा मेजर डिग्री सेल्सियस में। फिर ये है सेटिंग्स, तो इसमें आपको सबसे पहले मिलेगा स्टाइल का ऑप्शन, तो आप जो मेनू स्टाइल है उसे चेंज कर पाओगे। फिर है लैंग्वेज, तो आपको इसे इंग्लिश पे सेट करना है, बाकी किसी भी लैंग्वेज का कोई काम नहीं है। इसके बाद डिमिंग, मतलब कि स्क्रीन ब्राइटनेस आप यहाँ से एडजस्ट कर पाओगे। इसके बाद स्क्रीन टाइम, मतलब कि आपका डिस्प्ले कितने टाइम के लिए ऑन रहना चाहिए। यहाँ पे मैंने सेट किया है दस सेकंड्स, यहाँ पे ऑप्शन है मैक्सिमम सिक्सटी सेकंड्स तक, तो मैंने सेट किया मान लेते हैं टेन सेकंड्स। इसका मतलब क्या होता है, अगर मेरी वॉच पर डिस्प्ले ऑफ होता है, अगर मैं उसे ऑन करूंगा तो अब ये दस सेकंड के लिए ऑन रहेगा, उसके बाद ऑफ हो जाएगा। हालांकि आपको यहाँ पे मिलता है ऑलवेज ऑन का फीचर, तो आपको करना है ऑलवेज ब्राइट पे सेट। अगर आप करोगे ऑलवेज ब्राइट पे सेट तो आपकी वॉच में ऑलवेज ऑन का फीचर काम करेगा। अब आपकी वॉच में डिस्प्ले पांच सेकंड के बाद ऑफ हो जाएगा और आपको मिलेगा इस तरीके से ऑलवेज ऑन का फीचर। एनालॉग क्लॉक आपको शो करेगी हमेशा के लिए यहाँ पे आवर और मिनट का कांटा। इसके बाद है वाइब्रेट, तो आप यहाँ से वाइब्रेशन के लेवल को सेट कर पाओगे। यहाँ पे लेवल तो आप यहाँ पे मिनिमम मैक्सिमम कर पाओगे प्लस माइनस के साइन पे टैप करके। फिर ये है नोब टच, जब भी आप नोब पे करोगे रोटेट तो आपको मिलेगा वाइब्रेशन। अगर आप चाहते हो इसे घुमाने पर वाइब्रेशन ना हो तो आपको इसे ऑफ करना है, अब वाइब्रेशन नहीं होगा। फिर ये है नोटिफिकेशन, तो इसमें आपको मिलेंगे दो ऑप्शन। अगर आप चाहते हो जब भी आपकी वॉच में नोटिफिकेशन आए तो आपकी वॉच में डिस्प्ले ऑन हो जाए और आपकी वॉच करे वाइब्रेट, तो आपको दोनों को ऑन करना है। फिर है रिंगटोन सेट, तो यहाँ पे कॉल के लिए, नोटिफिकेशन के लिए, Alarm के लिए रिंगटोन को सेट करने का ऑप्शन दिया गया है। तो आपको मिलते हैं चार रिंगटोन, मतलब कि नन मतलब कि साइलेंट, कोई भी रिंगटोन नहीं बजेगी। तो अगर आप चाहते हो आपकी वॉच में कॉल आने पे कोई भी रिंगटोन ना बजे तो आपको नन पे सेट करना है। अगर आप चाहते हो रिंगटोन बजे तो आप तीनों में से किसी भी एक पे कर सकते हो सिलेक्शन। फिर यह है डीएनडी मोड जो हम देख चुके हैं पहले ही। फिर यह है Raise To Wake का फीचर, आप यहाँ से भी इसे ऑन ऑफ कर पाओगे। फिर यह है पिन लॉक, तो आप यहाँ से कर सकते हो पासवर्ड को सेट अपनी वॉच में, तो आपको इस पर टैप करना है। पिन लॉक स्विच को ऑन कीजिए, अपने पासवर्ड को सेट कीजिए, फिर से कंफर्म कीजिए। तो आपकी वॉच में अगर डिस्प्ले ऑफ होता है, अगर आप उसे फिर से ऑन करोगे तो आपको मिलेगा पासवर्ड का ऑप्शन, और जब आप पासवर्ड को एंटर करोगे तभी आप अपनी वॉच को यूज कर पाओगे। आप यहाँ से पासवर्ड को चेंज भी कर सकते हो और आप यहाँ से पासवर्ड को ऑन ऑफ भी कर सकते हो। इसके बाद है टाइम सेटिंग्स, तो यहाँ पे आपको मिलेंगे दो ऑप्शन। एक है ऑटो सिंक, मतलब कि आपके फोन में जो टाइम शो कर रहा है सेम वही टाइम आपकी वॉच में भी शो करेगा। लेकिन अगर आपको अलग टाइम सेट करना है तो इसे ऑफ कीजिए और फिर आपको अपने हिसाब से यहाँ पे टाइम सेट करना है। डेट भी आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हो और जो टाइम है उसे भी आप यहाँ से सेट कर सकते हो। मैंने यहाँ पे पाँच मिनट आगे सेट की है अपनी वॉच को। टाइम फॉर्मेट भी आप यहाँ से सेट कर पाओगे, ट्वेल्व our या फिर ट्वेंटी फोर आवर।
फिर ये है की डेफिनेशन, मतलब कि नीचे वाले बटन को आपको कौन से फंक्शन के लिए असाइन करना है। तो यहाँ पे आपको मिलेंगे अलग अलग option, screen off, GPS movement, sport, heart rate. तो मान लीजिए मैंने सेट किया है स्क्रीन ऑफ पे, तो जब भी मैं इस बटन पे प्रेस करूंगा डिस्प्ले ऑफ हो जाएगा, आप देख सकते हो। तो आप अपनी वॉच में डिस्प्ले को ऑन ऑफ करने के लिए नीचे वाले बटन को यूज कर पाओगे। इसके बाद है बेड साइड लैम्प। जब भी आप अपनी वॉच को चार्ज करोगे तो आपकी वॉच में हमेशा चार्जिंग एनिमेशन शो करेगा टाइम और बैटरी लेवल के साथ। तो अगर आप ऐसा चाहते हो तो आपको इसे ऑन करना है। फिर ये है कनेक्ट योर फोन, तो ये है एफ बी एक्टिव को डाउनलोड करने का क्यूआर कोड। हम पहले ही उसे आपको डाउनलोड कर चुके हैं, इसे स्कैन करने की अब जरूरत नहीं है। इसके बाद है पावर सेविंग मोड, तो आप यहाँ से भी इसे ऑन ऑफ कर पाओगे। फिर अबाउट, और ये है रिस्टोर फैक्ट्री, तो आप यहाँ से कर पाओगे फैक्ट्री रिसेट। और ये है एंड में पावर ऑफ करने का ऑप्शन। होम पेज पर अगर आप करोगे स्वाइप राइट तो आपको मिलेगा ये क्विक पैनल, जहां पे आपको ऊपर में शो करेगा टाइम, डेट और डे, और यहाँ पे शो किए जाएंगे चार मेनूज। तो आपकी यूसेज के हिसाब से ये मेनू चेंज होते रहेंगे। फिर ये है ऐप को डाउनलोड करने का क्यूआर कोड, इसके बाद है ए आई वॉइस असिस्टेंट, और इसके बाद है यहाँ पे ये वेदर इन्फो। दोस्तों तो ये था fireboltt vogue smartwatch का full setup guide. अगर आपको कोई भी सवाल हो तो आप हमें पूछ सकते हो। आप मुझे इंस्टाग्राम पे या फिर ट्विटर यानी कि एक्स ऐप पे भी मैसेज कर सकते हो। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।